हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ेंगे तंत्र के गुण। यह ashtang hriday एवं maulik sidhant में आ, maulik sidhant का पार्ट है। तो यह इसके अठारह गुण होते हैं जो कि आचार्य चरक ने विमान स्थान में बताए हैं। तो हम लोगों को ये समझना पड़ेगा, समझने के पश्चात ही हम इसको लर्न कर पाएंगे। ठीक, तो तंत्र के गुण सबसे पहले, पहले तो ये पता होना चाहिए कि तंत्र का मतलब क्या है और उसके गुण क्या पढ़ने हैं हमको इसमें। तो तंत्र शास्त्र को ही कहते हैं। शास्त्र यानी कि जितने भी हमारे पढ़ने वाले ग्रंथ हैं उनको ही हम तंत्र कहते हैं। जैसे कि आचार्य चरक द्वारा लिखित ये जो चरक संहिता है, सुश्रुत संहिता है, ठीक है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, ये सारी चीज़ें तंत्र हैं। और इनके गुण मतलब इनके क्या ऐसे स्पेसिफिक चीज़ें होनी चाहिए जिससे कि ये रीडेबल हों या फिर आम लोगों को समझ में आए या फिर जिससे बेनिफिट उठा सकें। तो इसके अठारह गुण आचार्य चरक ने बताए हैं। ठीक, सबसे पहले सुमहद्य शस्विधीर पुरुष सेवित, इसका क्या मतलब है? पहला वाला सुमहद्य शस्विधीर पुरुष सेवित, धैर्यवान पुरुषों द्वारा प्रशंसित हो। धैर्यवान पुरुष कैसे? कि ऐसे लोग जिनके अंदर बहुत सारा पेशेंस हो, जो अच्छे से पूरे तंत्र को पढ़ पाएँ, समझ पाएँ और फिर प्रशंसा करें कि हाँ बहुत अच्छा है। अब जिसके बाद धैर्य ही नहीं होगा वो पूरा पढ़ेगा नहीं, पढ़ेगा नहीं तो प्रशंसा क्या करेगा। ठीक, तो सुमहद्य शस्विधीर पुरुष सेवित। फिर सेकंड है अर्थ बाहुल। अर्थ बाहुल का मतलब अर्थ की बहुलता हो, स्पष्ट अर्थ वाला हो। अर्थ बाहुल का मतलब है कि कोई एक पर्टिकुलर सेंटेंस पढ़ के आप भिन्न भिन्न अर्थ आराम से अच्छे से निकाल पाएँ कि हाँ क्या कहना चाह रहे हैं राइटर। ठीक, फिर आप्त जन पूजित। आप्त जन पूजित का मतलब क्या हो गया? आप्त, आप्त पुरुष आपने पढ़ा होगा पदार्थ विज्ञान में। आप्त पुरुष वो लोग होते हैं जो पूजनीय होते हैं, जो बहुत ज़्यादा लिटरेट कह सकते हैं आप उनको, कि बहुत पढ़े लिखे और ऋषि मुनि टाइप के लोग। ठीक है, तो आज के टाइम पे ऐसा कौन होगा जैसे कि पीएचडी होल्डर्स जो बड़ी बड़ी अच्छी अच्छी बुक्स लिखते हैं। ठीक, तो आप्तजन जो हैं, जो बहुत इम्पोर्टेंट लोग हैं, उनके द्वारा पूजित हो। ठीक, जैसे ऋषि मुनि भी वेदों की पुराणों की पूजा करते थे। ठीक, रामायण महाभारत इन सब की पूजा करते थे, यजुर्वेद ऋग्वेद। तो अब आप्तजन द्वारा पूजित हो, ऐसा तंत्र होना चाहिए। ठीक, फिर फोर्थ पॉइंट है त्रिविध शिष्य बुद्धिहित। त्रिविध शिष्य, त्रिविध से पता चल रहा है तीन प्रकार के शिष्यों की बात करी जा रही है। बुद्धिहित मतलब इन तीन प्रकार के शिष्यों की बुद्धि के हित के लिए हो। कैसे, कौन कौन से तीन प्रकार के शिष्य? उत्तम, मध्यम और अल्प बुद्धि वाले। बहुत ही ज़्यादा ब्राइट स्टूडेंट्स होते हैं, कुछ मीडियोकर्स होते हैं और कुछ थोड़ा सा लेजी स्टूडेंट्स होते हैं जिनको पढ़ाई में कुछ ज़्यादा मन नहीं लगता, ज़्यादा समझ में नहीं आता। तो तीनों ही प्रकार के शिष्यों के लिए लाभप्रद हो, मतलब तीनों को समझ में आए।
ठीक। फिर अपगत पुनरुक्त दोष, अपगत पुनरुक्त दोष, पुनरुक्ति प्रकाश एक अलंकार होता है हिंदी में, इसका मतलब होता है रेपिटेशन, एलिट्रेशन, ठीक। तो एक ही बात बार बार नहीं कहनी है, ठीक, कि एक बार बताया आपने सूत्र स्थान में, फिर वही चीज़ आपने कल्प स्थान में बताई, तो ऐसा नहीं करना है, एक बात को एक बार में कह के ख़त्म करिए, ठीक। तो ये हो गया फोर्थ। फिर उस, फिफ्थ, फिर उसके बाद सिक्स्थ हो जाएगा आशम। आशम का मतलब हो जाएगा ऋषियों द्वारा तंत्र लिखा होना चाहिए। जैसे मैंने बताया था कि पीएचडी होल्डर्स आजकल के टाइम पे अच्छी अच्छी बुक्स लिखते हैं, ठीक। अभी आप इंटर में हैं और आपने कोई बुक लिख दी तो कौन पढ़ेगा, ठीक। आपकी बुक वायरल हो गई तो पढ़ लिया किसी ने तो एक अलग बात है, बट पहले तो आप देखा जाता है ना कि आपकी डिग्री क्या, आप कौन से मतलब पढ़े लिखे हो कि नहीं। तो वैसे ऋषियों द्वारा तंत्र लिखा होना चाहिए। सुप्रणीत सूत्र भाष्य संग्रहकम, इसका अर्थ है सूत्र भाष्य और संग्रह एक क्रम में होना चाहिए, मतलब बिगिनिंग कहाँ से करना है, ठीक। जैसे हम लोग बचपन में सीखते हैं एसे राइटिंग, तो पहले कैसे स्टार्ट करेंगे, फिर बीच में कौन सा कंटेंट डालेंगे, एंड कैसे करेंगे, ये चीज़ें मतलब एक क्रम में ही होनी चाहिए, कुछ भी आड़ा बेड़ा तिरछा नहीं लिख देंगे। फिर उसके बाद सुआधार, सुआधार का मतलब सुंदर अर्थ वाला, सुंदर अर्थ वाला, कि कोई चीज़ पढ़ के एक अच्छा मन में रस उत्पन्न हो, ठीक। तो सुंदर अर्थ वाला होना चाहिए। अनवपतित शब्द, अनवपतित शब्द का मतलब है अश्लील एवं अशिष्ट शब्दों का प्रयोग नहीं करना है। अब पढ़ाई कर रहे हैं, अश्लील शब्दों का प्रयोग तो नहीं करेंगे ना। पढ़ाई करने का मतलब है कि विद्या अर्जन कर रहे हैं, विद्या अर्जन कर रहे हैं तो अश्लील शब्दों से तो दूर रहना ही पड़ेगा। तो ऐसे शब्दों का प्रयोग नहीं होना चाहिए उस भाष्य में या फिर उस ग्रंथ में। अकष्ट शब्द, अकष्ट शब्द का मतलब है ऐसे शब्द जिनका अर्थ पढ़ने में कठिनाई हो। अर्थ पढ़ने में कठिनाई क्या हो, उनको खुद रीड करने में ही कठिनाई हो। अब ऐसे तो आपके लिए सारे शब्द अकष्ट ही हैं, संस्कृत पढ़ नहीं पा रहे हैं अगर आप तो, लेकिन ऐसा नहीं है। जब आपने अच्छे से संस्कृत सीखी हुई है उसके बावजूद भी कुछ शब्द आप नहीं पढ़ पा रहे हैं तो ऐसे शब्दों को कहेंगे अकष्ट शब्द। तो ऐसे शब्द नहीं होने चाहिए उस भाष्य में या उस ग्रंथ में, ठीक। फिर उसके बाद पुष्करणाभिधान, पुष्करणाभिधान का मतलब है कि पर्यायवाची शब्दों का बहुतायत से प्रयोग होना चाहिए। पर्यायवाची शब्दों का प्रयोग क्यों होना चाहिए कि जैसे मान लीजिए आपने पढ़ा है कमल, कमल को क्या बोलते हैं और कमल को पंकज बोलते हैं, ठीक। तो अब कुछ बच्चों को पता होगा कि, कुछ लोगों को पता होगा कि कम, कमल बोलते हैं, कुछ को पता होगा कि पंकज बोलते हैं। तो जिनको कमल पता है उनको भी पता चल जाए कि हाँ कमल पुष्प की बात हो रही है, और जिनको पंकज पता है उनको भी पता चल जाए कि पंकज यानी कि कमल पुष्प की बात हो रही है। तो अलग सेंटेंसेस में जब दूसरी बात लिख रहे हैं उसी के बारे में कि कमल, एक सेंटेंस मान लीजिए हो गया कि कमल पानी में खिलता है, फिर दूसरा सेंटेंस लिखा है कि कमल बहुत उपयोगी है, तो ये लिखेंगे कमल बहुत उपयोगी है और पंकज सरोवर में उगता है, ठीक। तो दोनों ही चीज़ों का प्रयोग होना चाहिए। फिर क्रमागतार्थ, क्रमागतार्थ भी उसी टाइप से है कि क्रम के हिसाब से ही चीज़ें लिखी होनी चाहिए। जैसे अभी हम लोगों ने अभी देखा था कि सुप्रणीत सूत्र भाष्य संग्रह, जैसे कि उसी तरीके से ये भी क्रमागतार्थ है। इस ये इसमें कि एक स्टेप के बाद स्टेप बाय स्टेप ही चीज़ें लिखनी है, ठीक। ये नहीं कि कोई भी चीज़ कहीं से भी उठा के डाल दी। एग्जाम्पल में दिया हुआ है कि जैसे रोग निदान एक सब्जेक्ट है सेकेंड ईयर में, तो उसमें हम लोग किसी भी डिजीज़ की के बारे में पढ़ते हैं तो पहले निदान के बारे में पढ़ते हैं तो पूर्व रूप, फिर रूप, फिर उपशय, फिर संप्राप्ति होनी चाहिए। ये नहीं कि पहले आपने डिजीज़ के बारे में बताया ही नहीं और डायरेक्ट चिकित्सा लिखने लग गए उसकी। तो इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप ही लिखना है। तो इसको बोलेंगे हम लोग क्रमागतार्थ। फिर अर्थ तत्व विनिश्चय प्रधान, मतलब प्रधान पदार्थों का जो तथ्य है, आखिरी जो तत्व है वहाँ तक पहुँचना है, ठीक, कि क्या मतलब है उसका एग्जैक्ट उस तक पहुँचना है, ठीक। जैसे किसी भी चीज़ के बारे में पढ़ रहे हैं आप, रसशास्त्र में पढ़ रहे हैं अगर मान लीजिए, ठीक, पारद के बारे में, तो पारद की एकदम पूर्ण जानकारी आपको प्राप्त होनी चाहिए, तत्व की, कि मरकरी है, कहाँ से उसका और क्या है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक। फिर संगतार्थ, संगतार्थ का मतलब पूर्व और पर के वाक्यों में विरोध ना हो, पूर्व और पर के वाक्यों में विरोध ना हो, ठीक है। मतलब कि स्टार्टिंग में जो लिखा है और एंड में लिखा है वो दोनों आपस में कोलाइड नहीं करने चाहिए कि ये तो कुछ लिखा था पहले अब कुछ और लिखा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। फिर उसके बाद असंकुल प्रकरण, असंकुल प्रकरण का मतलब क्या हो गया कि एक प्रकरण का दूसरे विषय में कहीं और ना लिखा हो। वही चीज़ है जैसे अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि हम लोगों ने पढ़ा था त्रिविध अपगत पुनरुक्त, अपगत पुनरुक्त दोष पढ़ा था कि एक ही बात बार बार नहीं कहनी है। उसी तरीके से अर्थ सॉरी संगतार्थ सॉरी असंकुल प्रकरण हो, होता है। जैसे अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि अपगत पुनरुक्त दोष, उसी प्रकार से असंकुल प्रकरण कि एक प्रकरण का जो विषय है वो दूसरे में अन्य कहीं पे ना दिया हो, ठीक, क्योंकि एक चीज़ बार बार नहीं बतानी है, ठीक। उसके बाद आशु प्रबोधक, आशु प्रबोधक मतलब ग्रंथ में विषय, भाषा, शैली, इन सब चीज़ों की जैसे भी लिखना है वो ऐसे लिखना है कि ईजिली समझ में आए। ये भी किससे रिलेटेड है? अर्थ बाहुल से रिलेटेड है, जो हम लोगों ने सेकंड नंबर पे पढ़ा था। और किससे रिलेटेड है? सुआधार से रिलेटेड है, जो हम लोगों ने एट्थ नंबर पे पढ़ा था, ठीक। और किससे रिलेटेड है? टेंथ नंबर वाले अकष्ट शब्द से रिलेटेड है कि जिसमें उच्चारण में प्रॉब्लम ना हो, ठीक। तो वैसे ही आशु प्रबोधक भी याद रखना है हमको। इसमें आप अपने अपने एक साथ बना लीजिएगा कि कौन कौन सी चीज़ें एक जैसी हैं, ठीक। जैसे कि जब आप लिखेंगे तो आप्त जन पूजित और आश्रम एक साथ लिख सकते हैं। आप्त जन पूजित में आप्त व्यक्ति और जो आश्रम है उसमें ऋषियों वाला आ गया। अकष्ट शब्द, सुआधार और संग असंकुल प्रकरण, ये सारी चीज़ें एक साथ लिख सकते हैं। याद करते में आसानी रहेगी कि कौन सी वाली चीज़ एक दूसरे से रिलेट, रिलेट कर रही है।
फिर उसके बाद लक्षणवत, मतलब पदों के जो लक्षण हैं वो स्पष्ट होने चाहिए। कि सिंपल सी बात है, अगर स्पष्ट नहीं होगा, परिभाषा स्पष्ट नहीं होगी तो समझ में ही नहीं आएगा, ठीक। और लक्षणवत का मतलब हो गया कि ग्रंथों में और जो पद हैं उनके लक्षण उचित रूप से यथास्थान वर्णित हों, जहाँ लिखे होने चाहिए वहीं लिखे हों, गलत सलत इधर उधर ना लिखे हों, ठीक। उसके बाद उदाहरणवत, उदाहरणवत का मतलब है कि उदाहरण देके या फिर किसी का एग्जाम्पल देके एक चीज़ को समझाया गया हो, ठीक है। पदों में ही उदाहरण देके स्पष्ट किया गया हो। जैसे द्रव्य का वर्णन करते समय इसमें लिखा हुआ है द्रव्य का लक्षण यत्राश्रिता कर्म गुणा कारणम समवायि तत् द्रव्यम। इसका मतलब है कर्म गुण में का समवायी कारण है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि उदाहरणवत का मतलब क्या होता है, कि उदाहरण दे के समझाया गया हो अच्छे से, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गई होगी वीडियो, और इसको अच्छे से एक बार फिर से वीडियो देख लीजिएगा तो आप इजीली याद कर पाएंगे, ठीक है। और फिर मैं आगे चल के इसकी ट्रिक भी बना दूंगा जिससे कि कैसे इसको याद करना है। अभी तो आपने समझ लिया है, वैसे दो तीन बार अगर इसको देखेंगे तो आपको वैसे भी याद हो जाएगा। और बाकी वीडियोस में तंत्र दोष, तंत्र युक्ति, ताकशील, सारे ही सारे मौलिक सिद्धांत के पार्ट कवर कर दिए, तो आप लोग वो देख सकते हैं। Thank you so much.